Welcome friends to First Flight. आज हम करेंगे B A1st year Hindi का संप्रेषण और संचार के अंतर्गत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मोस्ट प्रोबेबली यही क्वेश्चंस आएंगे क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि संप्रेषण के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या कीजिए। तो संप्रेषण के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आ जाए, सबसे पहले आप अर्थ लिखिएगा और उसके बाद विभिन्न विद्वानों के मतों को दीजिएगा। Then संप्रेषण के प्रकारों की व्याख्या कीजिएगा। तो संप्रेषण के तीन प्रकार है, मौखिक, अमौखिक और लिखित। तो इनकी व्याख्या कीजिएगा और अगर आपके पास टाइम हो तो थोड़ा सा आप निष्कर्ष भी लिख दीजिएगा क्योंकि इम्प्रेसिव हो जाता है आंसर इससे। उसके बाद फिर सेकेंड क्वेश्चन करेंगे, संप्रेषण की प्रक्रिया व अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। तो संप्रेषण की प्रक्रिया मतलब आपको इस इसमें सबसे पहले संप्रेषण की परिभाषा देनी है, उसके बाद फिर प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस है, जैसे संप्रेषक होता है, फिर संदेश होता है, फिर माध्यम होता है और फिर हमारा लास्ट में क्या होता है कि प्राप्तकर्ता होता है और फीडबैक जो वो देता है। तो ऐसे आप पूरी प्रक्रिया लिखिएगा। उसके बाद फिर हम थर्ड क्वेश्चन करेंगे, संप्रेषण की संभावनाएं और चुनौतियों की विवेचना कीजिए। तो संप्रेषण की संभावनाएं, जैसे संप्रेषण हमने इसमें भी आप पहले परिभाषा दीजिएगा, फिर आप संभावनाएं बताइएगा कि जैसे संप्रेषण हम करते हैं, संप्रेषण हमारा कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद उसके प्रभाव क्या होते हैं और चुनौतियाँ कौन-कौन सी है। तो बहुत सारी चुनौतियाँ जो भाषाई स्तर पे है, तकनीकी स्तर पे है, तो ये सारी चुनौतियाँ आप दे दीजिएगा। उसके बाद हम करेंगे संप्रेषण का अर्थ और उसकी प्रक्रियाओं को स्पष्ट कीजिए। तो वही क्वेश्चन रिपीटेड है, इसमें भी वही संप्रेषण की परिभाषा देनी है और उसके बाद प्रक्रिया लिखना है। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, संप्रेषण की परिभाषा देते हुए इसके प्रकारों का उल्लेख कीजिए। तो संप्रेषण की परिभाषा सबसे पहले देना है और उसके बाद उसके प्रकार बताने हैं। ये क्वेश्चन दोस्तों दो दो बार मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में भी आए हुए क्वेश्चन है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उसके बाद फिर सिक्स्थ क्वेश्चन करेंगे, संप्रेषण का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसके आयाम आयामों की व्याख्या कीजिए या आयाम पर चर्चा कीजिए। तो हम इसमें आप सबसे पहले लिखिएगा कि संप्रेषण का अर्थ क्या होता है, मतलब परिभाषा। उसके बाद फिर आयाम, आयाम के अंतर्गत आप लिखिए ये लिख सकते हैं कि जैसे संप्रेषण होता है तो उसका हमारे समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है, हमारे व्यवसाय पे क्या प्रभाव प्रभाव पड़ता है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे अटैम्प्ट करने हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इन सभी की वीडियोस आपको First Flight चैनल पे मिल जाएगी, तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं और अच्छे से अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ऑल the very best दोस्तों। और कई बार ऐसा होता है कि हमारा मतलब जो आंसर तो वही होता है लेकिन क्वेश्चन का लैंग्वेज थोड़ा सा ट्विस्ट कर देता है, जिससे कि हमें समझ में नहीं आता है कि हमें इसमें लिखना क्या है। तो first all first of all आपको क्या करना है कि टू और थ्री टाइम्स आपको क्वेश्चंस को अच्छे से समझ लेना है, then answer start करना है। तो अच्छे से पढ़कर और आंसर्स अटैम्प्ट कीजिएगा। और thank you so much दोस्तों आपका अपना कीमती समय देने के लिए।